हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Naveen Ailawadi, MD pulmonologist, आज आपके सामने लेकर के आया हूँ एक नई डिवाइस। इसका नाम है Multihaler. ये एक राउंडेड डिवाइस होती है जिसके अंदर जो ड्राई पाउडर वाली दवाई होती है वो ऑलरेडी लोडेड है। जैसे आप देख देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है सिक्सटी डोजेस। सिक्सटी डोजेस मतलब इसके अंदर साठ डोज हैं। जो एक दिन की डोज है वो दो हैं, एक सुबह एक शाम को। तो ये पूरी एक महीने का ऐसे पैक थेरेपी आती है जो पूरी पैक्ड है, इसके अंदर पूरी दवाई एक महीने की। और इसके अंदर ये डोज भी लिखी हुई हैं। जैसे आप देखें यहाँ पे नंबर आ रहा है 55, यानी कि इसमें से पाँच डोज निकल चुकी हैं, अभी 55 डोज इसके अंदर हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपको बताता हूँ आज कि इस Multihaler नाम की डिवाइस को हमने यूज़ कैसे करना है। ये राउंडेड डिवाइस होती है, बिल्कुल गोल। ये कैप होती है, इस कैप को हम हटाते हैं जब भी लेना होता है। और हटाने के बाद ये एक यहाँ पे स्विच होता है, इस स्विच को नीचे खींच लेते हैं। जैसे ही हम स्विच को नीचे खींचते हैं, डिवाइस के अंदर एक स्प्रिंग होता है जो कि डिवाइस को बिल्कुल इसके माउथ पे लोड कर देता है। जैसे ही हमने स्विच नीचे किया, यहाँ पे जो ड्राई पाउडर है, जो दवाई है, वो यहाँ पे बिल्कुल इसके टिप पे लोड हो गई है। अब हम इसको ऐसे पकड़ेंगे, दोनों हाथों से इसको लेना है। पहले सांस को बाहर निकालना है, फिर मुंह में लगाना है और ज़ोर से सांस खींच के रोकना है। आठ से दस सेकंड सांस को आपने रोकना है। आप फील करेंगे कि ये जो जो दवाई है वो आपके टंग पे भी फील हो रही है, आपको महसूस हो रही है। उसके बाद लेने के बाद आपने इसको, जो इसमें स्प्रिंग है, इसको ऊपर वापस पुश कर देना है और ये कैप आपका दोबारा से बंद हो जाएगा। ये क्लिक की साउंड आई और बंद हो गया। अब ये डिवाइस तैयार है सेकंड डोज लेने के लिए। अब जब भी सेकंड डोज का टाइम हो, जैसे एक डोज आपने सुबह लेनी है, जैसे भी आपके डॉक्टर आपको एडवाइस करें, फिर सेकंड डोज जब भी लेनी है, इसको आपने इधर से खोलना है। यहाँ पे एक इसको खींचने का एक जगह है, इससे अब आपको खींचना है। इस स्प्रिंग को नीचे खींच के डिवाइस को लोड करना है। इसको दोनों हाथों से पकड़ना है, सांस को सारा बाहर छोड़ना है, स्ट्रेट खींच करके, और सांस को लंबा खींच के रोकना है और सांस को रोक लेना है आठ से दस सेकंड तक और अपने मन में गिनती गिननी है। फिर सांस को नाक के माध्यम से बाहर निकाल लेना है।
इस स्प्रिंग को वापस पहले की अवस्था में लाना है और कैप को बंद कर देना है। अब ये डिवाइस अगेन तैयार है। अगला अगला पफ, अगला जो रोटा कैप्सूल का जो दवाई है जो इसके अंदर लोडेड है उसको लेने के लिए दोबारा तैयार है। इसमें एक अच्छी बात यह है कि इसको आपको धोने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी वॉशिंग की आवश्यकता नहीं है और ये बहुत हैंडी है। जैसे आप ट्रैवल करते हैं, बाहर जाते हैं, आप इसको जेब में डालिए और जब भी आपको लगे कि आपको सांस फूल रहा है या जैसे आपको डॉक्टर बताएं, इसको आपने निकाला और आपने तुरंत स्प्रिंग खींच के तुरंत यूज़ भी कर लिया। तो ये बहुत हैंडी है, दवाई ऑलरेडी लोडेड है, लेकिन एक छोटा सा बस ड्रॉबैक ये है कि थोड़ी सी महंगी होती है। तो ये एक बहुत अच्छी डिवाइस है जो कि अस्थमा और सीओपीडी के पेशेंट इसके ज़रिए अपनी दवाई ले सकते हैं। आई होप फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.